सो गाइस मार्केट में हलचल बनी हुई है और सबके दिमाग में एक ही सवाल बार बार आ रहा है कि ये मार्केट बार बार इतना ज़्यादा डंप क्यों कर रहा है। इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे और अगले पाँच दिन में जो होगा वो भी आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो शुरुआत से एंड तक वीडियो जरूर देखना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, क्योंकि crypto से रिलेटेड सारे बेस्ट वीडियोस आपको टाइम टाइम देते रहता हूँ। स्टार्ट करते हैं वीडियो। हेलो दोस्तों, मैं आपका शिवम सिंह स्वागत करता हूँ हमारे चैनल जहाँ पर आज हम लोग बात करने वाले हैं मार्केट क्रैश को लेकर। ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दी थी, साथ ही मैं प्रीवियस वीडियो में भी अपडेट कर दी थी। जो रेगुलर देखता था वो ऑलरेडी यहाँ पे सिक्योर्ड हो गया है कि भाई ये मार्केट क्यों बार बार डंप होने वाली थी। इसके ऊपर हमने ये भी बताया था कि मार्केट में जो है 70,000, 71 या 72,000 जो है टच होना बनता है, लेकिन उसके बाद मार्केट जो है एक बड़ा टर्न फिर से लेगा, क्योंकि यहाँ शॉर्ट और लॉन्ग वाला खेल चल रहा है। यहाँ पर पहले जो लॉन्ग की पोजीशन है उनको पहले शॉर्ट करना है, देन उसके बाद शॉर्ट वालों को लॉन्ग करके निपटाना है। पूरा पैसा बनाया जा रहा है। अब पहले करंट सिचुएशन को जान लेते हैं। उससे पहले जो टेलीग्राम ज्वाइन नहीं है पहले ज्वाइन कर लो, क्योंकि कब कौन सा कॉइन पंप होने वाला है, कब डंप होने वाला है, सारी जानकारी आपको टाइम टाइम बताता हूं। साथ में मार्केट की बारीक बारीक जानकारी भी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहती है, मेक श्योर उसको ज्वाइन कर लेना। अब चलते हैं मेन वीडियो की तरफ। तो यहाँ पे पहले बाइनेंस और कुछ खबरों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो है यहाँ बाइनेंस ने कंटिन्यू जो है टेरा क्लासिक बर्न को जो है कंटिन्यू रखा है, जहां पे 1.15 बिलियन जो है यहाँ डिस्ट्रॉय हो गए अगस्त के महीने में। तो जो लोग यहाँ पे टेरा लूना से पीड़ित लोग हैं उन लोगों के लिए एक थोड़ी सी राहत मिल गई। साथ ही में यहाँ पे Crypto Market से ऑलमोस्ट 150 बिलियन डॉलर जो है खत्म हो गए, यहाँ से आउट हो गए, जैसे ही बिटकॉइन ने यहाँ पर 60.5 का जो है एक रैली लगाया। हालांकि ये अब 60,000 के आसपास चल रहा है और यहाँ पर जो है सिर्फ दो दिन में ये सारा खेल हुआ है। अब ये सारा जो है ना, कोई भी बुल रन शुरू होने से पहले एक फंड लगता है, कुछ पर्टिकुलर लोगों को, कुछ पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ लोगों को या Exchanges को या वेल्स को जो है एक फंड लगता है। और ये फंड कहाँ से आता है? आपके और मेरे जैसे लोगों पे। मैंने ऑलरेडी बहुत दिन पहले बोल दिया था कि अभी कुछ दिन तक जब तक चीज़ें क्लियर नहीं होती तब तक फ्यूचर जितना हो सके फ्यूचर ट्रेड से दूर रहो या अपने अमाउंट को छोटा कर लो, ताकि वो कल को खो भी जाता है, गम चला भी जाता है तो इतना गम नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर लोग लगातार जो है इन पैसों को लगाते जा रहे हैं और यही सबसे बड़ा कारण है मार्केट में यहाँ पूरा पैसा जाने का। अब दूसरी तरफ यहाँ पे अगस्त का महीना हमेशा ही हलचल भरा होता है। आपने मार्केट क्रैश देखे होंगे, आधे महीने मार्केट क्रैश चलता है, आधे महीने जो है मार्केट अप चलता है। बट इस सिनेरियो में मार्केट जो है लगातार डंप पे डंप कर रहा है। एक दिन का भी, एक घंटे का भी मार्केट ग्रीन नहीं होता है कि फिर डंप हो जाता है। ये वैसी वाली बात होती है। एक एग्जाम्पल समझाता हूँ। हर साल जब भी ऐसा होता है तो उसे बोलते हैं यहाँ पर धनुष बाण की तरह, जितना ज़्यादा खींचा जाएगा उतना वो आगे जाता है। हर बार आपने देखा थोड़ा सा खींचते हैं और छोड़ देते हैं तो मार्केट भी उतना ही जाता है। यहाँ पर अगस्त का महीना हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इस टाइम पे अब जो है यूएस इलेक्शंस जो है बहुत कम दिन बचे हैं और इलेक्शन के बाद हम सब जानते हैं कि मार्केट का मूवमेंट पॉजिटिव या निगेटिव होता ही होता है और इसके बाद ऑब्वियस है कि पॉजिटिव हमने देखा। दूसरी तरफ बुल रन की जो डेट्स हैं वो करीब आ रही हैं, जिसके बाद वेल्स का जो कंट्रोल है वो चला जाएगा और जिसकी वजह से जो है यहाँ पर इतना खींचातानी चल रही है। Exchanges वेल्स के बीच में और यहाँ बिटकॉइन की बाइंग सेलिंग को लेकर। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे यहाँ पर कि भाई यहाँ पे तो पूरे के पूरे जो है अपने ब्लैक रॉक की ईटीएफ अप्रूव हो गई, इथेरियम की हो गई, मतलब बिटकॉइन की हो गई, इथेरी, इथेरियम की हो गई, बाकियों की बात चल रही है, बट मार्केट में पॉजिटिविटी क्यों नहीं है जबकि इतनी बाइंग हो रही है बिटकॉइन की। तो इसका एक सिंपल कारण बताता हूँ। जो भी ये बाइंग होती है ये Exchanges के थ्रू नहीं होती है, ना ही किसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म से होती है, ये होती है पर्सन टू पर्सन। आपके पास है, मेरे पास है, मैंने आपसे बाय कर लिया, मार्केट में इसका कोई रिकॉर्ड नहीं। ये जितने भी ऑफलाइन मार्केट में बिटकॉइन पड़े हैं ये सारे के सारे बिटकॉइंस को लगातार बाय किए जा रहे हैं। इसके बाद जो होगा वो काफ़ी सिंपल है। जब यहाँ पर ऑफलाइन लोगों के पास बिटकॉइन से जितने भी बिटकॉइन थे वो बाय हो जाएंगे और कुछ लोग नहीं बेचना चाहेंगे तो यहाँ पर जो है बाइंग खत्म हो जाएगा। इसके बाद आता है एक्सचेंज पे बाइंग प्रेशर। एक्सचेंज के पास इतने बिटकॉइन होते नहीं है जिसमें अब जो है ये ईटीएफ्स वाले सारे Exchanges से बाय करना शुरू करेंगे और जैसे ही यहाँ पे सप्लाई जो है कम हो जाएगी और डिमांड बढ़ती जाएगी वहां पर हम लोग बिटकॉइन को बहुत तेजी से बढ़ता देखेंगे। और ये जो चीज़ है ये पहली बार हो रही है क्योंकि ईटीएफ इससे पहले नहीं थे, इससे पहले बैन की खबरें चला करती थी, इस बार जो है रेगुलेशन की चीज़ें चल रही हैं और यहाँ गवर्नमेंट भी जो है इस बार इंटरफेयर कर रही है। यूएस गवर्नमेंट ने ऑलरेडी बिटकॉइन सेलिंग का एक जो मोटो था वो लगा दिया, जर्मनी ऑलरेडी सेल कर चुकी है। तो ये सारी चीज़ें जो है मार्केट में काफ़ी ज़्यादा उछल कूद कर रही है। और जैसा कि हमने बोला था ये पाँच दिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो इसका भी आप सुन लो। ये जो पांच दिन है मार्केट ऑलरेडी बिल्कुल अपने फाइनेस्ट डाउन लेवल पे चल रहा है, इससे नीचे ले जाना बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करेगा व्हेल्स के लिए भी, Exchanges के लिए भी, और इससे नीचे ले जाने में मार्केट बचेगा ही क्या। इसीलिए यहां से मार्केट को अप ले जाना पहले ज़रूरी होगा और अगले पांच दिन तक मार्केट अगर बिल्कुल डाउन फेज में रहता है तो हम लोग यहां से एक्सपेक्ट करेंगे मार्केट जो है और ज़्यादा नीचे जाएगा, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें ऑलरेडी प्लान्ड है। लेकिन यहाँ से अगर हम मार्केट का अप ट्रेंड देखते हैं तो वो अप ट्रेंड शायद बुल रन की तरफ होगा। तो ये जो पाँच छः दिन होने वाले हैं नेक्स्ट वीक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और जो असली रोल होगा वो यूएस इलेक्शंस का होगा या फिर उससे पहले अगस्त का महीना होगा, जब यहाँ पे माइनर्स और वेल्स जो है यहाँ पर ऑल्ट कॉइन में अपना पैसा डालना शुरू कर देंगे। जितनी भी अपडेट रहेंगी वो आपको पहले टाइम से शेयर करूंगा। मेक श्योर पहले सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि तभी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और तभी आपको crypto की इंस्टेंट जानकारी मिलती रहेगी। बाकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैं आपको टाइम टाइम बताते रहता हूँ। होप आपको इस वीडियो ने जरा सी हेल्प किया कि तो वीडियो को Like जरूर कर देना और साथ ही में Comment करके अपने सवाल जवाब पूछ सकते हो, जिसमें मैं आपके जवाब देने की कोशिश करूंगा। And thanks for watching this video and keep smiling. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।